मप्र स्कूल शिक्षा विभाग बड़ी खबर, शिक्षकों के ट्रांसफर युक्तियुक्तकरण को लेकर नई अपडेट। Madhya Pradesh government school education department द्वारा संचालित विद्यालयों में ट्रांसफर के बाद गड़बड़ हुई स्थिति को संभालने के लिए रेशनलाइजेशन ऑफ सरप्लस टीचर्स पर काफी तेजी से काम हो रहा है। यह नोट करने वाली बातें कि बोर्ड परीक्षा एवं अन्य कक्षाओं की वार्षिक परीक्षाओं के पहले अतिशेष शिक्षकों के युक्तियुक्तकरण के नाम पर ट्रांसफर हुए टीचर्स का समायोजन किया जा रहा है। आयुक्त लोक शिक्षण संचालनालय द्वारा आदेश जारी किए जाने के बाद जिला शिक्षा अधिकारियों द्वारा अतिशेष शिक्षकों की सूची तैयार कर दावे आपत्ति बुलाए जा रहे हैं। इससे शिक्षक परेशान हैं, वे बच्चों को परीक्षा की तैयारी कराना छोड़कर इस कोशिश में लग गए हैं कि कहीं और न जाना पड़े। इससे पढ़ाई प्रभावित हो रही है। एजुकेशन पोर्टल पर उपलब्ध रिकॉर्ड के अनुसार प्रदेश में अड़तीस हजार चार सौ इक्यानवे शिक्षक अतिशेष हैं। शिक्षक खुद भी परीक्षा के ठीक पहले शुरू की गई अतिशेष प्रक्रिया पर भी रोक लगाने की मांग कर रहे हैं। अक्टूबर 2022 में बड़े स्तर पर शिक्षकों के तबादले हुए हैं। तबादले करते समय विभाग ने यह नहीं देखा कि शहरों में स्वीकृत पद से अधिक शिक्षक तबादला करवा रहे हैं और आज हालात ऐसे बन गए हैं कि शहरों में शिक्षक अतिशेष हो गए हैं। अब अतिशेष शिक्षकों के युक्तियुक्तकरण के नाम पर ट्रांसफर होकर आए टीचर्स को एडजस्ट करने का काम किया जा रहा है। विभाग ने अतिशेष शिक्षकों की सूची में दिव्यांग, एक साल में सेवानिवृत्त होने वाले और गंभीर बीमारी वाले शिक्षकों को भी शामिल किया है, जबकि प्रावधान यह है कि 40 प्रतिशत से अधिक दिव्यांग को अतिशेष मानकर नहीं हटाया जा सकता है। वहीं जिसकी एक साल नौकरी बची है और जो गंभीर बीमार है, उसे भी अतिशेष नहीं माना जा सकता है।